नमस्कार दोस्तों, आज फिर आपका स्वागत है Crown Immigration के YouTube चैनल पर। तो आज हमारा डिस्कशन है Study in Croatia. तो सबसे पहले सबको यही रिक्वेस्ट है कि करो योग और रहो निरोग। तो Croatia की जो प्रमोशन है मार्केट में बहुत हो रही है आज की डेट में। तो जैसे प्रमोशन हो रही है, सामने वाले को ये लगता है कि बहुत ही ईजी है, और जो कंसल्टेंट यूके की ओर चले हुए थे या किसी और कंट्रीज़ की ओर चले थे जहाँ से बच्चों के वीज़ा रिफ्यूज़ हो, अभी लोग कह रहे हैं कि अभी अभी क्या कह रहे हैं कि अभी माल्टा भी बंद है, सिंगापुर भी वीज़ा नहीं दे रहा है, तो उसके बाद फिर क्या बता रहे हैं कि साइप्रस भी बंद है। तो जो बाकी लोग हैं उनको कहाँ भेजे। तो अभी मार्केट में जो नई प्रोडक्ट आ चुकी है वो है Croatia. तो उसको इस तरीके से प्रमोट किया जा रहा है कि वो बहुत ही ईजी वीज़ा प्रोसेस है। तो मैं आपको जो भी इंफॉर्मेशन बताऊंगा बिल्कुल ट्रुथ बताऊंगा, जो कि एम्बेसी की वेबसाइट के ऊपर मेंशन की हुई है। ये नहीं है कि मैंने ये आज वीडियो डाल दी है तो डालने के बाद आपको लगता है कि Crown Immigration ने अपने ड्रॉज में ही Croatia के वीज़े रखे हुए, Crown Immigration बस वीज़ा लगाकर दे देगी, ऐसा बिल्कुल नहीं है। तो ये वीडियो देख लें जिन लोगों की आज की डेट में डेस्टिनेशन Croatia बनी हुई है, यूरोपियन कंट्री का ये पार्ट है, सबसे जो लेटेस्ट कंट्री जिन्होंने यूरोप के साथ ज्वाइन किया है रोमानिया और बुल्गारिया के बाद, वो थी Croatia. तो Croatia के फैक्ट एंड फिगर के बारे में भी बताएंगे, उसकी स्टडी के बारे में भी बताएंगे, वीज़ा कैसे ले सकते हैं उसके बारे में भी बताएंगे, वहाँ जाने के बाद पोस्ट स्टडी परमिट है जहाँ पार्ट टाइम वर्क कर सकते हैं उसके बारे में बताएंगे। तो उसके बाद आपने डिसीज़न लेना है कि क्या हमें Croatia जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए। तो सबसे पहले कुछ ज्ञान की भी बातें कर लें। अगर कोई भी पर्सन अपनी दो चीज़ों को कंट्रोल कर ले तो then ही और she can conquer the world, वो पूरे वर्ल्ड को जीत सकता है। वो दो चीज़ें क्या हैं, क्या हो सकती हैं? आपका माइंड और आपका दिल। जिन्होंने ये दो चीज़ें कंट्रोल कर ली तो उसको किसी भी चीज़ से कोई लेना देना नहीं है। तो वो कैसे अचीव कर सकते हैं, उनको कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, वो एक ही चीज़ है, वो है योगा। वो करेंगे तो फिर आप देखिए आपके लिए आने वाले टाइम में कैसी प्रॉस्पेरिटी आएगी। बट आपने करनी नहीं है। अगर आज मैं ये कुछ प्रोडक्ट बताऊं ना, डिब्बी में डालकर कोई चूर्ण या कोई सवाई ले आऊँ या कोई रेता ही ले आऊँ, कोई भी चीज़ ले आऊँ और बताऊँ ये पाँच सौ रुपये की, हज़ार रुपये की है, इसको खाएंगे आपके डोले बनेंगे, आपके अंदर स्टेमिना आएगा, आपके फेस के पे ऊपर ग्लो आएगी, आप डायबिटीज के पेशेंट है आप हट जाएंगे, आप दबा दब मुझे पाँच सौ हज़ार रुपया भेजना स्टार्ट कर देंगे। वो डब्बी दिखाऊंगा, कोई मेडिसिन दिखाऊंगा। तो अगर मैं कोई फ्री के टिप्स देता हूँ ना, तो उसमें बंदा कोई मतलब इंटरेस्ट नहीं लेता। ओ भाई साहब, अगर आप योगा करेंगे ना, मैं आपको फिर बताऊं, आप जितनी भी मेडिसिन खाते हैं जो अपने राशन के साथ ही ले आते हैं, जब आपने महीने का राशन लाना होता है, तो उसको सबको आप छोड़ देंगे अगर इसको आप सीरियसली करेंगे। सुबह उठ के आप प्राणायाम करें, या कोई डिफरेंट डिफरेंट टाइप के आसन करें, तो फिर आने वाले टाइम में देखिए तो जो भी मेडिसिन ले रहे हैं वो सब आप छोड़ देंगे। बट आपने मेरी बात तो माननी नहीं है, नहीं माननी तो मेरा भी फ़र्ज़ है, मैंने भी आपको मनाकर रहना ही रहना है। मैं डेली इसके बारे में बोलूँगा ही बोलूँगा, आप चाहे जो मर्जी कहते रहें, चाहे आप मेरे कमेंट्स भी गलत देते रहें, चाहे मुझे डिसलाइक भी करते रहें। चलो तो मैं आता हूँ Croatia के ऊपर। तो Croatia में आप स्टडी कैसे कर सकते हैं, सबसे पहले मैं ये बता दूं, चूँकि वर्ल्ड की जितनी भी रैंकिंग यूनिवर्सिटी है, अगर आप टाइम हायर एजुकेशन की लिस्ट निकालते हैं तो आपको उस लिस्ट के अंदर Croatia की भी तीन यूनिवर्सिटीज़ मिलेंगी। अगर आप उसकी लिस्ट निकालते तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि Croatia में भी जो हायर एजुकेशन सिस्टम है वो बहुत ही बढ़िया है। उसकी जो ओल्डेस्ट से ओल्डेस्ट यूनिवर्सिटी है वो तेरह सौ छियानवे में इस्टेब्लिश हुई थी। तो वहाँ पर हर एक फैकल्टीज़ में आपको एडमिशन मिल सकता है, चाहे वो इंजीनियरिंग को लेकर चलें, चाहे आप मेडिसिन को लेकर चलें, चाहे आप वेटनरी को लेकर चलें, चाहे आप हॉस्पिटैलिटी को लेकर चलें, चाहे आप बिजनेस को लेकर चलें, चाहे आप ह्यूमैनिटीज़ को लेकर चलें, किसी भी स्ट्रीम में अगर आपने वहाँ पर एडमिशन लेना है तो Crown Immigration आपको वहाँ की जो बेस्ट यूनिवर्सिटीज़ हैं, जो कोई गवर्नमेंट की यूनिवर्सिटीज़ हैं, उसमें एडमिशन्स करवा सकती है ईजीली। तो वहाँ पर टोटल 45 यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेज और पॉलिटेक्निक है। मैं यूनिवर्सिटीज़ की बात कराऊँ करूँगा। इन 45 यूनिवर्सिटी कॉलेज और पॉलिटेक्निक के अंदर 10 गवर्नमेंट की लीडिंग यूनिवर्सिटीज़ हैं, जिसके अंदर बहुत सारे प्रोग्राम इंग्लिश में भी पढ़ाए जाते हैं, उनमें आपका एडमिशन हो सकता हो। तो फीसों के बारे में बात करें, वहाँ पर जो ट्यूशन फीस है वो 2000 यूरो से स्टार्ट होकर 4000 यूरो तक की है, जितनी भी मैंने स्ट्रीम्स बताई है, एक्सेप्ट मेडिसिन को छोड़ के। अगर आपने एमबीबीएस करने के लिए जाना है तो उसकी जो फीस वहाँ पर है वो 8000 यूरो से स्टार्ट होकर 10000 यूरो की है। तो बहुत ही इकोनॉमिकल स्टडी है, यूरोप का पार्ट है, लेकिन ये नहीं है कि ये यूरोप का पार्ट है और अगर आप Croatia का वीज़ा है तो आप शेंगन कंट्रीज़ में चले जाएंगे। तो शेंगन कंट्रीज़ में जाने के लिए वहाँ से आपको प्रॉपर वीज़ा लेना पड़ेगा। लेकिन जो बच्चे चाहते हैं कि मैं यूरोपियन कंट्रीज़ में जाकर एजुकेशन लूँ, बढ़िया से बढ़िया कंट्री में जाकर एजुकेशन लूँ, तो उनके लिए Croatia is the best destination है। चाहे वो आपने वेटनरी में अपनी आ, में अपना कैरियर बनाना है, चाहे किसी भी टाइप की इंजीनियरिंग में अपना कैरियर बनाना है, चाहे आपने बिजनेस से रिलेटेड, चाहे हॉस्पिटैलिटी से रिलेटेड कोई भी करवाना है, तो Croatia में हम आपका ईजिली एडमिशन्स करवा सकते हैं। तो Croatia के फैक्ट एंड फिगर के बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। तो इसकी जो कैपिटल है वो है ज़ाग्रेब। तो इसके यहाँ पर जो करेंसी है इसकी, तो इसकी जो करेंसी है वो है क्रोएशियन कुना। तो क्रोएशियन कुना एक जो इंडियन इंडियन रुपीज़ ट्वेल्व के इक्विवेलेंट है। तो यहाँ की पॉपुलेशन की बात करें तो यहाँ पर 40 लाख की पॉपुलेशन है। अगर एरिया की बात करें तो 54,000 स्क्वायर किलोमीटर का एरिया है। तो अभी इसकी बॉर्डर कंट्रीज़ के बारे में बात करें, यहाँ की ये कंट्री, इसको हम मेडिटेरियन कंट्री कहते हैं, बाल्कन स्टेट कहते हैं। बाल्कन के अंदर पाँच सात कंट्री है, उनके अंदर भी Croatia वन ऑफ देम एक कंट्री है। तो इसके अंदर जो लगे हुए इसके साथ बॉर्डर है, दो शेंगन कंट्री लगी हुई है इसके साथ, एक है हंगरी ते स्लोवेनिया, ये दो शेंगन है। तो अनदर जो बाल्कन स्टेट लगी हुई है वो है बोस्निया और सर्बिया और मोंटीनिग्रो, ये बाल्कन स्टेट इसके साथ लगी हुई है। बहुत ही ब्यूटीफुल कंट्री है और बहुत ही टूरिस्ट इस कंट्री में टूरिज्म के लिए जाता है। तो अभी अब आते हैं कि एडमिशन के लिए क्या क्राइटेरिया है। तो जो लोग अभी प्रमोट कर रहे हैं मार्केट के अंदर, वो वहाँ पर जो प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस हैं वहाँ पर मैक्सिमम बच्चों को एडमिशन डलवाने की कोशिश करते हैं कि चलो आ जाए एडमिशन डाल के जी भेज दें। लेकिन यहाँ का जो वीज़ा लेना it is not so easy Croatia का भी। लेकिन अगर आपकी परसेंटेज ठीक है, अप्रोप्रिएट है, तो वीज़ा में कोई प्रॉब्लम नहीं है। एम्बेसी ने अपनी वेबसाइट के ऊपर लगाया हुआ है, वीएफएस की है, Croatia का भी वीएफएस है, उसने अपनी वेबसाइट के ऊपर मेंशन किया हुआ है कि आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए जब आपने अपना स्टूडेंट वीज़ा अप्लाई करना है। तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर लगा दिया है। मैं खुद नहीं बता रहा हूँ, ये उनकी वेबसाइट के ऊपर मेंशन किए हुए हैं जो डॉक्यूमेंट क्या क्या लगाने हैं, उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक लगा दिया, वहाँ जाकर चेक कर सकते हैं। उसके अंदर ये देखकर चलिए कि आपकी बैंक स्टेटमेंट तीन महीने पुरानी वाले मांगते हैं फंड्स, उसके अंदर फंड होने चाहिए। साथ में सोर्स ऑफ इनकम भी दे आर आस्किंग, आपकी तीन साल की इनकम टैक्स की रिटर्न, जो आप जॉब कर रहे हैं आपके पेरेंट्स, जब आपने फंड दिखाने हैं तो उसके डॉक्यूमेंट, अगर बिजनेस कर रहे हैं तो उसके डॉक्यूमेंट, इवन उसके अंदर इंटरव्यू भी लिखा हुआ है कि they will take the interview of the student जब बच्चे ने वहाँ पर अपनी फाइल जमा करवानी है। तो अभी इससे ये अंदाज़ा लगाएं कि जो आम प्रमोशन मार्केट के अंदर चल रही है उसके अंदर इतना इजीली बताते हैं कि बस जी आप तीस साल वाले हैं, पैंतीस साल वाले हैं, जिनकी डेस्टिनेशन शेंगन की है उनके लिए ये बहुत अच्छी कंट्री है, आप वहाँ से शेंगन जा सकते हैं, पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, ऐसे करके प्रमोशन करते हैं, लेकिन फैक्ट नहीं बताते। तो अभी ये अंदाज़ा लगाएं कि आपने प्लस टू की हुई है, इंग्लिश कम्युनिकेशन स्किल्स नहीं है, अगर कल आपको एम्बेसी इंटरव्यू इंटरव्यू के लिए कॉल करती है तो क्या आप इंटरव्यू फेस कर सकते हैं या नहीं कर सकते, इसको माइंड में ज़रूर रखना है। और आज की डेट में फिर बता दिया कोविड की मार है, और 10 बार, 50 बार और 100 बार सोचना है किसी भी कंट्री को पैसे ट्रांसफ़र करने से पहले, किसी भी यूनिवर्सिटीज़ में, चाहे वो प्राइवेट है तो चाहे वो गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़ है। क्यों? कारण क्या है कि यूके जैसी कंट्रीज़ में लोगों के पैसे फंस गए हैं, ऑस्ट्रेलिया में लोगों के पैसे फंस गए, तो ये तो फिर Croatia है। तो ये समझ कर आपने अपने पैसे ट्रांसफ़र करने हैं कि कल आपका वीज़ा नहीं हुआ तो जो आप पैसे भेज रहे हैं तो उसका रिफंड क्या होगा, क्योंकि ये छोटी छोटी कंट्री अभी स्टार्ट की हुई है, लोग बल्क में केस डालते हैं जब ये चीज़ को स्टार्ट करते हैं, डालो जितने डालने हैं, उसके बाद रिज़ल्ट जब कोई नहीं मिलता तो जब किसी ने पैसा वापस करना होता है तो वो बहुत मुश्किल से पैसा वापस करता है। ये दिमाग में लेकर चलना है। हम एक्सपीरियंस लोग हैं, हम देखा देखी में नहीं आते हैं। जब तक हम प्रैक्टिकली चीज़ को करना ले, देखना ले, तब तक हम किसी कंट्री को प्रमोट नहीं करते। तो इस कंट्री को प्रमोट करने का कारण क्या है मार्केट के अंदर जो भी दवा दव इसकी एडवर्टाइजिंग आ रही है, फिर बता दूं कारण क्या है कि माल्टा बंद है, साइप्रस बंद है, सिंगापुर बंद है, तो अभी स्टूडेंट भेजे तो भेजे कहाँ पर एजेंट्स। तो उन्होंने ये सोचा कि क्यों ना हम Croatia को प्रमोट करें। तो लेकिन अगर आपने Crown Immigration के थ्रू Croatia जाना है तो मैं आपको बेस्ट से बेस्ट ऑप्शंस प्रोवाइड कर सकता हूँ, बेस्ट से बेस्ट एजुकेशंस में, बेस्ट से बेस्ट यूनिवर्सिटीज़ में, गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़ में आपका एडमिशंस ऑर्गेनाइज करवा सकता हूँ। यहाँ पर दो ही इंटेक होते हैं, सितंबर का और फरवरी का। जो सितंबर का मेजर इंटेक है वो फर्स्ट वीक ऑफ जैन में ओपन हो जाएगा। तो यहाँ का भी जो एजुकेशन सिस्टम है वो बोलोनिया एजुकेशन सिस्टम है, जो अनदर यूरोपियन कंट्री अडॉप्ट करती हैं, जो वर्ल्ड की 45 कंट्रीज ने बोलोनिया एजुकेशन सिस्टम को अडॉप्ट किया हुआ है। Croatia गवर्नमेंट भी बोलोनिया एजुकेशन सिस्टम को ही अडॉप्ट किया हुआ है। इवन वहाँ पर जो लीडिंग यूनिवर्सिटीज़ हैं, जैसे मैंने फिर बता दिया ज़ाग्रेब यूनिवर्सिटी है, या अनदर जो यूनिवर्सिटी है जिनका नाम भी वर्ल्ड की जो रैंकिंग यूनिवर्सिटीज़ के अंदर आता है, तो अगर वहाँ पर आप एडमिशन लेते हैं तो you can take a transfer option in another Schengen country through Erasmus program. Erasmus program के थ्रू आप अनदर कंट्रीज में भी ट्रांसफ़र ले सकते हैं। बट कंडीशन यही है कि आप कौन सी फैकल्टी में एडमिशन ले रहे हैं और कौन से प्रोग्राम में एडमिशन ले रहे हैं और कौन सी यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन ले रहे हैं। क्योंकि जब भी आपने एडमिशन लेना है, यूनिवर्सिटीज़ की इंस्ट्रक्शंस को पढ़ लें कि ये प्रोग्राम के अंदर वो किस टाइप की इंटर्नशिप प्रोवाइड कर रहे हैं या किस टाइप के ट्रांसफ़र ऑप्शंस हैं, तो उसके बाद वहाँ पर आप एडमिशन्स ले सकते हैं। तो अब आता है कि part time, part time work वहाँ पर इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को अलो है। और इवन Croatia में after completion of study you can switch over your student visa either in work permit और बिजनेस परमिट में ईजीली करवा सकते हैं, क्योंकि Croatia के वर्क परमिट भी बहुत आते हैं मार्केट के अंदर। अभी आपने देखा होगा कि Croatia में Croatia गवर्नमेंट या Croatia embassy easily work permit provide करती है।
अगर कोई यहाँ से वहाँ से पेपर आ जाए तो यहाँ पर वर्क परमिट ईजिली मिल जाता है। तो इसी तरीके से अगर आप वहाँ पर इंटरनेशनल स्टूडेंट हैं, कल अपनी स्टडी कंप्लीट कर लेते हैं या एक सेमेस्टर या एक साल कंप्लीट कर लेते हैं, उसके बाद आप चाहते हैं कि मैं इसको स्विच ओवर करवाऊँ वर्क परमिट के अंदर, तो आप इजीली करवा सकते हैं। अभी आता है कि फंड दिखाने की कितनी की ज़रूरत है। आपके पास सात से लेकर आठ लाख के फंड दिखाने पड़ेंगे जब आपने अपना वीज़ा अप्लाई करना है। तो बाकी आपके वहाँ से जो डॉक्यूमेंट आने हैं, यहाँ पर आपके एकेडमिक डॉक्यूमेंट जो अपोस्टल होने चाहिए, तो ये सारे डॉक्यूमेंट लगाकर अपना आप वीज़ा इजीली Croatia का नॉट इजीली ले सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। तो जो वीज़ा ग्रांट करना है वो एम्बेसी ने करना है। एम्बेसी ने वीज़ा तब ग्रांट करना है कि अगर आप अप्रोप्रिएट है, अगर आपकी एज पैंतीस साल है, तीस साल है, प्लस टू की हुई है। एम्बेसी वाले तो जानते हैं, जैसे मैं जानता हूँ, मैं छोटा सा एजेंट हूँ, प्रोफाइल देखने के बाद बता देता हूँ कि यार ये पढ़ने वाला तो स्टूडेंट है नहीं है। एम्बेसी हमसे हंड्रेड टाइम एडवांस में सोचती है, उसको बिल्कुल इजीली मालूम है कि ये क्यों इतनी ज़्यादा एप्लीकेशन तादाद में पड़ रही हैं हमारी कंट्री में। अभी तक तो पहले कोई स्टूडेंट गया नहीं, तो आज इतना रश क्यों है। तो ये सब चीज़ों को ध्यान रखकर अपने अपना Croatia का वीज़ा अप्लाई करना है। तो आप रियल स्टूडेंट हैं, Croatia में पढ़ने के लिए जाना चाहते हैं, तो आप इमीडिएटली Crown Immigration से संपर्क करें। Crown Immigration आपको बेस्ट से बेस्ट ऑप्शंस प्रोवाइड कर सकती है। तो लास्टली मेरी यही रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल के ऊपर पाँच सौ से ज़्यादा डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक के ऊपर वीडियोज़ हैं, उनको देखना चाहते हो तो ब्राउज़ करके देख सकते हैं। तो मेरी ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो इसको लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you.